Indian army ने कहा है कि वो Chinese army से फाइट नहीं कर सकते और इसका कारण जानकर आप हैरान हो जाओगे। इस स्टोरी की शुरुआत होती है जब हमारे गवर्नमेंट ने इंडिया में बन रहे नौ सौ किलोमीटर highway Chardham project के रोड्स को और चौड़ा बनाने का ऑर्डर दिया, जिसके बाद Citizens of green Doon नाम के एक एन जी ओ ने इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पे केस कर दिया। उस एन जी ओ का कहना है कि ये चारधाम प्रोजेक्ट्स वहाँ लैंडस्लाइड्स होने का खतरा बहुत बढ़ा देता है, जिससे वहाँ के लोकल वाइल्ड लाइफ और ह्यूमन बींग्स की जान को खतरा बढ़ जाता है, इसलिए वो रोड्स को और वाइड नहीं कर सकते। इसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने कोर्ट को कहा कि उन्हें रोड्स और वाइड इसलिए करने पड़ रहे हैं क्योंकि अगर चाइना ने इंडिया पे अटैक किया तो उनके पास बयालीस फीट लॉन्ग ब्रह्मोस मिसाइल और दूसरे टैंकर्स और वेपन्स को चाइना बॉर्डर तक ले जाने का और कोई रास्ता नहीं है, जिसके बिना हमारी हार निश्चित है। अब सुप्रीम कोर्ट ये सोच रही है कि क्या वो एन जी ओ की बात सुनकर लोकल्स को बचाए या फिर चाइनीज इन्वेशन से इंडिया को बचाने की तैयारी करे। हमारे देश का ओपिनियन दोनों तरफ डिवाइडेड है, बट अगर आप सुप्रीम कोर्ट के जज होते तो आप किसकी साइड लेते?